आज मैं आपको N95 mask के बारे में बताने वाला हूँ। तो मेरे पास एक नया N95 mask मैंने मार्केट से लिया है, ठीक है। तो मैं इसको एक बार खोल कर आपको दिखाता हूँ। देखिए, इस पर लिखा हुआ है एफ एफ पी वन, ठीक है। तो ये काफ़ी लोग बोलते हैं N ninety five, F F P one, तो क्या उसमें अंतर क्या होता है? पहले हम लोग को ये समझना कि F F P one, N ninety five, K N ninety five, इन सब में अंतर क्या होता है। तो मैं आपको एक फ़ोटो दिखाऊंगा यहाँ पर, ठीक है। आप इस फोटो में देखिए रेस्पिरेटर मास्क, इस तरीके के मास्क को रेस्पिरेटर मास्क बोला जाता है। और इसमें एक, एक देखिए आप यूएसए, चाइना, यूरोप। तो यूएसए एंड चाइना में जो है N95 का स्टैंडर्ड है, ठीक है। और यूरोप में उसी N95 को एफ एफ पी वन बोला जाता है। इसका मतलब एफ एफ पी वन और N95 दोनों ही एक चीज होती है, ठीक है। N95 आपको यूएसए में बोला जाता है, के N95 China में और एफ एफ पी वन यूरोप में। और इंडिया में इन तीनों, चूंकि ये बराबर है, तीनों लोग कुछ माल यहाँ पर इंपोर्टेड आता है, ठीक है, तो वो के N95 होता है, जो इंडिया में बनाता है उसको लोग एफ एफ पी वन लिखते हैं। तीनों same category of respirator mask है, ठीक है। अब मैं आपको N95, जो ये मास्क है इसको मैं इसका कंस्ट्रक्शन बताता हूँ कि इसमें क्या-क्या चीज़ें होती हैं। एक तो आप देख रहे हैं इसके अंदर ईयर लूप है, ये दो ईयर लूप लगा हुआ है, ठीक है। ये वॉल्व होता है। काफ़ी सारे आ, मास्क में आप देखोगे जो N95 mask है या एफ एफ पी वन मास्क है उसमें ये वॉल्व नहीं होता है। तो हम लोग इस तरीके के मास्क को बोल सकते हैं विथ वॉल्व और विदाउट वॉल्व। मतलब अगर इसमें अगर ये वॉल्व लगा हुआ है तो इसको हम बोलेंगे विथ वॉल्व, और अगर ये वॉल्व नहीं लगा हुआ तो हम विदाउट वॉल्व बोल सकते हैं, ठीक है। और इसमें एक देखिए एक नोज पिन है जो सपोर्ट देने के लिए काम आती है, ठीक है। तो अब आप इस मास्क को आप कैसे आइडेंटिफाई करें कि ये मास्क आपका सही है या गलत है, आपने मार्केट से जो मास्क खरीदा है वो आपने सही खरीदा है कि नहीं। सबसे पहले आपको ये देखना है, ये देखिए ईयर लूप जो है, ये आप देखो यहाँ पे ये सिला हुआ है, इसकी, इसको सिलाई मशीन से सिला हुआ, तो ये मास्क आपका N95 mask नहीं है, ये, ये इनको इन्होंने मैनुअली सिल दिया है, ठीक है। ये इसमें कोई धागा नहीं होना चाहिए, कोई थ्रेड नहीं होना चाहिए, ये अल्ट्रासोनिक वेल्डिंग मशीन से वेल्डिंग होनी चाहिए, ठीक है। तो आप यहाँ से आप देख सकते हो, देखो इसमें सिलाई की गई है, ठीक है ना, तो ये नहीं होना चाहिए। दूसरा आप ये देखिए ये लेमिनेट है, ये पार्ट देखिए लेमिनेट है, तो ये बिल्कुल सही किया हुआ है, ये लेमिनेशन किया हुआ है, कोई इसकी सिलाई नहीं की हुई है। इसका मतलब ये जो हिस्सा है वो लेमिनेशन मशीन से की गई है, ठीक है। और इसके बाद हम फैब्रिक में देखते हैं कि N95 mask में कितने लेयर होते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको एक इसका कंस्ट्रक्शन डायग्राम दिखाता हूँ, ठीक है, N95 mask का। ये देखिए N95 mask के कंस्ट्रक्शन डायग्राम, इसमें पाँच लेयर ऑफ फैब्रिक यूज होता है, ठीक है, पाँच लेयर ऑफ फैब्रिक। पहला जो लेयर है वो नॉन वुवन फैब्रिक होता है 50 जीएसएम का, ठीक है। दूसरा जो फैब्रिक है वो है नॉन लेटेक्स कॉटन 45 जीएसएम, और तीसरा जो लेयर है वो मेल्ट ब्लोन फैब्रिक होगा जो फिल्टर की तरह काम करेगा। चौथा भी आपका मेल्ट ब्लोन होगा, ठीक है, और पांचवा आपका होगा नॉन वुवन फैब्रिक 30 जीएसएम का। आप इस मास्क में देखिए, इस मास्क में आपको चार ही लेयर दिखेगा। ये देखिए, पहला लेयर, दू, पहला, दूसरा और ये तीसरा कॉटन का, और ये चौथा, चार लेयर है। इसका मतलब ये N95 या FFP1 के स्टैंडर्ड को मीट नहीं करता है। सबसे पहले आपको क्या देखना है, इसमें कितने लेयर होने चाहिए, पाँच लेयर होने चाहिए, ठीक है, और पाँचों लेयर के अलग-अलग जीएसएम होते हैं। उसके बाद आपको ये देखना है ईयर लूप सिल, मतलब सिलाई मशीन से की गई है या अल्ट्रासोनिक वेल्डिंग से की गई, ये मैनुअली इसको सिल दिया गया है, ठीक है। तो ये होना नहीं चाहिए, ये होना चाहिए अल्ट्रासोनिक वेल्डिंग। यहाँ पे कोई भी होल्स नहीं होने चाहिए, अगर होल्स होंगे तो वायरस तो आपका पास कर जाएगा, ठीक है। तीसरा चीज है ये देखिए लेमिनेशन, ये पार्ट लेमिनेशन है। अब मैं आपको ये दिखाऊँगा कि ये मशीन से कैसे बनती है, ठीक है, अलग-अलग स्टेप्स में ये बनता है। मैं आपको स्टेप्स वाइज दिखाता हूं कि ये मशीन से कैसे बनती है। सबसे पहले तो आपको ये जो कपड़े हैं, आपको पता है कि पांच, पांच तरीके के फैब्रिक यूज होंगे, ठीक है, पांच तरीके के फैब्रिक यूज होती है और इसके विथ होती है लगभग 260 एम एम, ठीक है। तो मैं आपको छोटे-छोटे क्लिप्स में मैं दिखाता हूं कि ये मास्क कैसे बनता है, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आपको एक वीडियो दिखाता हूं, स्लाइसिंग वीडियो, ठीक है। ये आप देखिए, आप इस मशीन से देखिए, ये मास्क का जो आकार है, इस तरीके के आकार में ये मास्क यहां से निकल रहा है, ठीक है। इस तरीके के शेपिंग हो रही है अलग-अलग फैब्रिक से, पांच लेयर की फैब्रिक है, उससे ये पहले शेपिंग होगा। दूसरा स्टेप है इसमें सीलिंग करना। ये देखिए सील, ये सीलिंग की गई है, तो आप ये सीलिंग वीडियो में देखिए, सीलिंग वीडियो में आप देख सकते हैं। ये देखिए, ये देखिए, ये, ये अल्ट्रासोनिक वेल्डर है और अल्ट्रासोनिक वेल्डर से सीलिंग की गई है। 20 kilo hertz, two twenty kilo hertz two thousand watt का ये वेल्डर होता है, उससे इसकी सीलिंग की जाती है, ठीक है। उसके बाद आप देखेंगे ईयर लूप वेल्डिंग, ये जो धागा से जो इसको सील दिया गया है, ये देखिए यहाँ पे वेल्डिंग हो रही है, इसकी अल्ट्रासोनिक वेल्डिंग की जाती है ताकि कोई भी होल्स ना हो। सबसे इंपॉर्टेंट यही है मास्क के अंदर कि किसी भी तरीके का होल्स नहीं होना चाहिए, ठीक है। अब आपको मैं दिखाऊंगा ये नोज पिन बोलते हैं इसको, ठीक है। तो नोज पिन कैसे वेल्ड की जाती है, ये देखिए एक मशीन है, छोटी सी मशीन होती है, लगभग 12 से पंद्रह हज़ार की मशीन होती है ये। और जितने भी N95 को बनाने की मशीनें होती है उसको उसके लिए आप हमारी कंपनी को कांटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये नोज पिन का हो गया। उसके अलावा वॉल्व्स के लिए आप देखिए, जो ये वॉल्व्स लगा हुआ है, ये वॉल्व्स कैसे बनता है, ये देखिए पहले वॉल्व्स के लिए होल्स हुआ, उसके बाद ये वॉल्व्स फिट हो जाएगी, ठीक है। तो ये सारा N95 का मैंने आपको डिस्क्राइब किया। मैं एक बार इसको इंग्लिश में बता देता हूँ, ठीक है। तो greetings my friends, today I will discuss about N95 mask और FFP1 mask. Okay, so first we have to understand what is FFP1, what is N95. So let me show you one uh, uh, let me show you one photo where you can see uh, this is the standards. This is the mask standard. You can see the first one is N95 USA, China and Europe. In USA, China we call it N95 or KN95. KN95 is used in China and in Europe it is FFP1. In India all these three standards are used because some of the masks here are imported and some are made here. Okay, so N95, KN95 and FFP1, these three are same standards. So let me show you another picture of construction of N95 mask. In N95 mask you have five layers, five kinds of fabrics are used. The first layer is PP non-woven fabric, that is 50 GSM. The second layer is non-latex cotton 45 GSM. The third is melt blown fabric 25 GSM. Fourth is melt blown 25 GSM, and the fifth one is PP non-woven 30 GSM. If you see this mask, this mask is just made of four fabric, four layer only. So it does not meet the criteria of N95, KN95 or FFP1. Okay. Another point to note is you can see this ear loop is manually sewn. Okay. There should not be any use of any thread. It should be ultrasonic welded. So how you can judge whether this mask is accurate or not? First you have to check the layers in this mask. Second, you have to check, check the threads. There must not be any threads. Third is this nose pin, and the fourth is this lamination. So there are set of machinery to manufacture this mask. I will show you those machinery in just small clips. The first part is slicing video. Okay, this this machine will give an shape of this. This machine have many kind of rollers. Okay, and also this kind of design also. You can see here designs. These designs, how these designs come? These designs come due to the this roller. Okay, this roller.
So to make such kind of mask, if you need any kind of machinery, you can uh, contact our company. So this is one was the slicing video. The next is sealing video. To seal this part, you can see, to seal this part there is a ultrasonic welder, 20 kilohertz, 2000 watt. Then you have a nose pin. You can see this is a small machine, nose pin machine. Yes. So, and then you have valve machine. You can see two machine, one for making holes, another is for fixing it. So this way you can make an N95 mask and you can differentiate between the accurate and the fake ones. Thank you.